तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 11 Political Science यानी राजनीति विज्ञान हिंदी मीडियम वालों के लिए है। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन करेंगे, लॉन्ग वाले भी, शॉर्ट वाले, 1 मार्क्स, 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, सारे के सारे क्वेश्चन इस वीडियो में होने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class। लेकिन अगर आपको बाकी वीडियोस भी देखनी है, एमसीक्यू वगैरह की वीडियो देखनी है, तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, वहां से देख लेना, ऑलरेडी बना रखी है वीडियो। और अगर आपको ये सारे क्वेश्चन, एमसीक्यू वगैरह सारी चीज़ें लिखी हुई चाहिए तो गूगल पे सर्च करना CCL Chapter dot com। इस वेबसाइट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में तुमको ये सारे क्वेश्चंस लिखे हुए मिल जाएंगे। अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। पहले लॉन्ग क्वेश्चन देखो, जैसे मैंने लिख रखा है ना, पहले लॉन्ग क्वेश्चंस याद करने हैं, फिर शॉर्ट क्वेश्चन याद करने हैं। कुछ रिलेटेड टॉपिक्स भी बताऊंगा जो भी आप, जो कि आपको साथ में पढ़ लेने हैं, वो काम आएंगे एग्जाम में, ठीक है। चलो फिलहाल लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, समानता के विभिन्न रूपों का वर्णन कीजिए। रोल्स के न्याय के वितरणात्मक सिद्धांत की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। न्याय के आधारभूत लक्षणों का वर्णन कीजिए। मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये वाला जरूर, ये वाला अच्छे से पढ़ लेना, ये वाला राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, ये बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं इस पे से। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की उपयोगिता का वर्णन कीजिए। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की प्रकृति का वर्णन कीजिए। भारतीय संविधान में अंकित मौलिक अधिकारों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ये कई बार आ चुका है एग्जाम में, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो जो रिपीटेड हो जाते हैं ना सेम क्वेश्चन, उनके ऊपर लिख देता हूँ मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। और कुछ ही क्वेश्चन मिलते हैं, ऐसे ज़्यादा नहीं मिलते, क्योंकि एक तो दिक्कत सबसे बड़ी ये होती है आपकी क्लास की कि पेपर मिल के नहीं देते यार, पेपर बड़ी दिक्कत है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है, पेपर्स अवेलेबल नहीं है इंटरनेट के ऊपर। भारतीय संविधान में दिए गए मौलिक अधिकारों की आलोचना किन किन आधारों पर की जाती है, वर्णन कीजिए। ये वाला भी कई बार आ चुका है। प्रधानमंत्री की शक्तियों एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। देखो आपको शक्तियां और कार्य कई सारों की पढ़ लेनी है। लोकसभा की शक्तियां और कार्य, सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां और क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए। और साथ में ये तो हो गए, देखो ये तो क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, लेकिन इनके साथ एडिशनल चीजें आपको पढ़नी है। गवर्नर हो गया, साथ में जो है राष्ट्रपति हो गया, राष्ट्रपति का भी साथ में पक्का पढ़ लेना, राष्ट्रपति वाला तो ठीक है। राष्ट्रपति की शक्तियां, राष्ट्रपति के कार्य, ऐसी चीजें एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। अब ये भी जरूरी नहीं है कि आपसे प्रधानमंत्री की शक्तियां और कार्य दोनों ही पूछे जाए। हो सकता है 3 नंबर में आपसे प्रधानमंत्री के सिर्फ कार्य पूछ ले, प्रधानमंत्री की सिर्फ शक्तियां पूछ ले, तो ऐसे क्वेश्चंस भी बन सकते हैं इन क्वेश्चन से, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना तुम। न्यायपालिका को स्वतंत्र या निष्पक्ष कैसे रखा जा सकता है, स्पष्ट कीजिए।
बाजार अर्थव्यवस्था के विकास के मॉडल की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। विकास के कल्याणकारी राज्य मॉडल के प्रमुख उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। न्यायपालिका को स्वतंत्र बनाने की आवश्यक शर्तों का वर्णन कीजिए। अब जैसे आपके ये क्वेश्चंस है ना, जैसे आवश्यक शर्तें हो गई, उद्देश्य हो गए, तो इन क्वेश्चंस के अंदर जो है ना आपको कोशिश करनी है जो उत्तर दो ना पॉइंट बना के दो। जैसे पाँच नंबर का प्रश्न है मान लो, तो पाँच नंबर में आपसे छः, आपको छः से सात पॉइंट लिखने हैं, सात पॉइंट तक लिख देने हैं पॉइंट बना के। और अगर वैसे ही तीन नंबर का प्रश्न है तो चार पॉइंट, तीन से चार पॉइंट के आसपास लिखना होता है। वो पॉइंट के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर मान लो पॉइंट डेढ़ लाइन दो लाइन का जा रहा है तो तीन ही पॉइंट काफ़ी है तीन नंबर में, पाँच नंबर के में पाँच ही पॉइंट काफ़ी होते हैं। लेकिन अगर चार ये जो है छोटे छोटे पॉइंट बन रहे हैं तो थोड़े एक आध पॉइंट एक्स्ट्रा बनाने पड़ते हैं, ठीक है। ज़्यादातर ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे आपको जिनमें पॉइंट्स बना सकते हो। ये एक रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है बस, और कुछ नहीं, जिससे आपके नंबर बढ़िया आते हैं। अब यहाँ पे आवश्यक शर्तों का वर्णन कीजिए। आधुनिक लोकतांत्रिक राज्यों में न्यायपालिका की भूमिका का वर्णन कीजिए। स्वतंत्रता की सुरक्षा के विभिन्न उपायों का वर्णन कीजिए। गांधीवादी मॉडल के विकास के आर्थिक पक्ष पर गांधी जी के विचार लिखिए कि क्या विचार थे उनके। बाजार अर्थव्यवस्था के विकास के मॉडल के कोई तीन गुण और तीन दोष लिखिए। देखो ये जो मॉडल है बाजार अर्थव्यवस्था का विकास का मॉडल, इसके आपको छह गुण और छह दोष याद कर लेना, मतलब छह कम से कम कर लेने, छह छह गुण या पाँच, छह नहीं मिल रहे पाँच कर लेना, ठीक है। बट पढ़ लेना इनके बारे में, गुण और दोषों के बारे में। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है और हो सकता है सिर्फ गुण के ऊपर ही पाँच नंबर का क्वेश्चन आपको दे दिया जाए, पाँच या छह नंबर का जो लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। भारतीय संविधान में अंकित नीति निदेशक सिद्धांतों की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकारों का वर्णन कीजिए। न्यायिक सक्रियता के पक्ष में अपने तर्क दीजिए। अभी देखते हैं थ्री मार्क्स के क्वेश्चन। किन्हीं तीन नागरिक या फिर सामाजिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। एक ही चीज होती है नागरिक अधिकार, देखो ये घुमाने के लिए बस बात आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन है ये। अभी आपसे पूछ ले किन्हीं तीन नागरिक अधिकारों का वर्णन कीजिए, या आपसे पूछे कि किन्हीं तीन सामाजिक अधिकारों का वर्णन कीजिए, दोनों में सेम ही पॉइंट लिखने हैं आपको। अब तीन बोले तो तीन ही लिखने हैं, इसमें चार नहीं लिखने, फिर इसमें तीन बोला है तीन ही लिख देने हैं, ठीक है। ढंग के पॉइंट लिखने जो अच्छे से याद हो तुमको। आदर्श नागरिकता, नागरिकता के मार्ग की कोई चार बाधाएं लिखिए। भारत द्वारा विश्व शांति स्थापित करने के लिए किन्हीं तीन प्रयासों का वर्णन कीजिए। विकास के कोई तीन उद्देश्य लिखिए। चुनाव की, भारत की चुनाव प्रणाली की कोई तीन विशेषताएं बताइए। तीन की बजाय इसमें थोड़ी चुनाव प्रणाली की विशेषताएं फालतू याद कर लेना, हो सकता है बड़ा क्वेश्चन आ जाइए वाला। राज्यों के विधानमंडल के कोई तीन मुख्य कार्य लिखिए। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार का वर्णन कीजिए। राज्य स्वायत्तता की मांग उठाने के कोई तीन कारण बताइए। ग्राम पंचायत के छह कार्य, देखो तीन ही नंबर में छह कार्य पूछ लिए बेशर्मों ने, बड़ा क्वेश्चन भी दे सकते हैं ये वाला।
प्रस्तावना में वर्णित भारतीय संविधान के किन्हीं तीन उद्देश्यों का वर्णन कीजिए, किन्हीं तीन राजनीतिक अधिकारों का वर्णन कीजिए। भारत द्वारा विश्व शांति स्थापित करने के लिए किए गए तीन प्रयासों का संक्षिप्त उल्लेख कीजिए। देखो, विश्व शांति स्थापित करने के रिगार्डिंग है ना, आपको एडिशनल तीन पॉइंट से काम नहीं चलेगा, थोड़े से पॉइंट एक्स्ट्रा याद कर लेना, हो सकता है ये क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन के तौर पे दिया जा सकता है। प्रधानमंत्री के तीन कार्य लिखे। देखो, हमने, मैं बोल रहा था ना, ऐसे क्वेश्चन दे सकते हैं कि कार्य जो है वो कार्य और उद्देश्य थे ना, मतलब शायद दो चीजें थी उसमें ना, कि शक्तियां क्या है प्रधानमंत्री की और कार्य क्या है। तो देखो, तीन कार्य पूछ लिए हमसे अकेले बस, लोकसभा के भी तीन कार्य पूछे हैं, तो ऐसे चलता है और वो चीज़ें आइडिया लग जाता है यार पहले क्वेश्चन देख देख के, इतने सारे क्वेश्चन जो मैंने एनालाइज करे हैं उनके बिहाफ पे। भारतीय चुनाव प्रणाली की कोई तीन विशेषताएं लिखिए, तो कोई तीन हानियां भी लिख याद कर लेनी है साथ में चुनाव प्रणाली की, ठीक है। प्राकृतिक अधिकारों के से क्या तात्पर्य है। नागरिकता प्राप्ति के कोई चार तरीके लिखिए कि नागरिकता हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं, वो तरीके बताने हैं। अब ये जो है ना, जैसे बोले कि चार तरीके तीन तरीके, तो आपको जो है ना पॉइंट ऐसे पॉइंट नहीं बनाना गोल वाला, ऐसे लिखना वन टू थ्री ऐसे करके लिखना, जब ऐसे गिनती बोले वो, ठीक है, तो अच्छा लगता वो चीज़ बस। सशस्त्रीकरण की अवधारणा से कैसे शांति भंग होगी, किन्हीं तीन तर्कों के द्वारा द्वारा स्पष्ट करें। बाजार के विकास के बाजार आर्थिक अर्थव्यवस्था मॉडल की कोई तीन विशेषताएं बताइए। ये वाला शायद पहले भी आ चुका है बड़े क्वेश्चंस में, उसमें हमसे बोला था बस इसको हल कर दो, इसकी विशेषताएं बताइए, उसमें पांच छह हमने वैसे ही याद कर ली थी, तीन बतानी अब तो। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। भारतीय चुनाव, ये आ गया देखो, भारतीय चुनाव प्रणाली के तीन दोष बताइए। मैं बोल रहा था पढ़ लेना दोनों, हानि भी लाभ भी, मतलब दोष गुण कह सकते हो एक तरीके से। राज्यपाल की स्वविवेकी शक्तियों का वर्णन कीजिए। उच्च न्यायालय की प्रशासन संबंधी शक्तियों का वर्णन कीजिए। शक्तियों पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि देखो मेन मेन जो चीज़ें होती है हमारी, मतलब कि लाइक हमारा जो है लोकसभा हो गई, राज्यसभा हो गई, है ना, स्पीकर की शक्तियाँ भी पूछी जा सकती हैं, साथ में जो है हमारा राष्ट्रपति और ये गवर्नर वगैरह, अलग-अलग चीज़ों की शक्तियों के ऊपर खास क्वेश्चन मेरे को देखने को मिल रहे हैं। शक्तियाँ पूछी जाती है, देखो राज्यपाल की शक्तियाँ पूछी है, मतलब अलग अलग चीज़ों की शक्तियाँ, उनके कार्य क्या है, वो चीज़ें थोड़ा ध्यान देना। अगर एडिशनल क्वेश्चन कर रहे हो वो क्वेश्चन जरूर करना, तुम उनमें से ज़्यादा चांस रहेंगे एग्जाम में पूछे जाने के, ठीक है। वैसे सारे लगभग सारे से क्वेश्चन तो इनमें ही आ गए हैं। भारतीय संविधान के कोई तीन एकात्मक विशेषताएं लिखिए। स्थानीय सरकार के दोषों को दूर करने के कोई तीन उपाय हमको लिखने हैं। प्रस्तावना में वर्णित सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का वर्णन कीजिए। किन्हीं चार कानूनी कर्तव्यों का वर्णन कीजिए कि हमारे चार कर्तव्य, एडिशनल पढ़ लेना, पाँच छह पढ़ लेना इनके तो, ठीक है।
सशस्त्रीकरण की अवधारणा से शांति कैसे भंग होती है? सशस्त्रीकरण होता है मतलब हम लोग हथियार रखते हैं ना, घर अपने जो है देश वाले हथियार रखते हैं अपनी सिक्योरिटी के तौर पे, तो वो चीज़ कैसे शांति को भंग कर देती है, उसके तीन तर्क हमको देने हैं, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन आता है, बट देखो लॉन्ग क्वेश्चन में या तीन नंबर वालों में तो ठीक ठाक ही आता है, मेन जो आता है छोटे छोटे नंबर में, मतलब fill in the blank, 1 marks के सिंपल क्वेश्चन, उन चीज़ों में इस पे से बहुत पूछा जाता है। अगर ये थोड़ा सा पढ़ लेना इसके बारे में, छोटे क्वेश्चन ही आएंगे, पढ़ा नहीं आएगा, ठीक है। अब ये एक्चुअली लॉजिक क्या होता है, देखो हमें चुल मच जाती है, हमारे पास हथियार है, तू फालतू बोल कैसे रहा है, है ना, वो वाली हालत हो जाती है और उसकी वजह से फिर शांति भंग हो जाती है। तो इसीलिए कहते हैं हथियार रखने ही नहीं है सब, अगर तुम्हें शांति चाहिए तो। भारत में संसदीय शासन प्रणाली की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। लोकसभा के स्पीकर की कोई पांच शक्तियां लिखिए, पांच पूछ ली भाई, वैसे थोड़ी सी और पढ़ लेना, हो सकता बड़ा ही क्वेश्चन दे दे ये। भारतीय चुनाव प्रणाली के कोई तीन दोष लिखिए। इसके जो है ना तीन की बजाय हो सके तो पाँच पाँच कर लेना, पाँच दोष पाँच मतलब हाँ दोष और पाँच जो है फायदे क्या है वो पढ़ लेना, मतलब ज़्यादा अच्छा बेटर रहेगा अगर बड़ा क्वेश्चन भी दे देते हैं ऐसी चीज़ों से। मतलब होता है बहुत बार मैंने देखा है तीन नंबर के क्वेश्चन को कई बार पाँच नंबर में दिया गया है और फिर हमारे पास लिखने को कुछ बचता नहीं है, तो इसीलिए मैं कहता हूँ इन चीज़ों के बारे में कि एडिशनल पॉइंट्स थोड़े से कर लिया करो, ठीक है। जो उनसे उनसे मैंने बोले कम से कम उनके तो पढ़ लेना। अभी जो है ये भी होता है, जो बहुत बार ये भी देखने को मिला है, तीन नंबर का क्वेश्चन दो नंबर में भी दे देते हैं, जरूरी नहीं है कि तीन में तीन वाला पाँच पे ही जाएगा। अभी दो नंबर के क्वेश्चन देखते हैं। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत की कोई दो मुख्य विशेषताएं लिखिए। राज्य और राष्ट्र यानी देश जो है उसमें दो अंतर लिखिए। पोषणकारी विकास, इसका क्या मतलब है ये बताइए। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्षता शब्द कब और किसके द्वारा जोड़ा गया था, ये जो शब्द है ये वाला। भारतीय संविधान 26 जनवरी को ही लागू क्यों किया गया, ये हमें बताना है। ये लॉजिकल क्वेश्चन है थोड़ा सा, और ये ध्यान रखना अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तीन नंबर में भी दे सकते हैं इस क्वेश्चन को। मध्या, मध्यावधि चुनाव से क्या तात्पर्य है? नगर परिषद के कोई दो काम लिखने हैं, नगर परिषद का क्या काम होता है। कार्यों, कार्य देखो दो ही चीजें ज्यादा आ रही है हमारे एग्जाम में, एक तो कार्य अलग अलग चीजों के अलग अलग लेवलों पे क्या क्या कार्य होते हैं, मेन तो जो मैंने बता ही दिए थे आपको उनके कार्य, उसके साथ में उनकी शक्तियां क्या क्या, वो क्या क्या कर सकते हैं, इन चीजों पे थोड़ा ज्यादा खासा ध्यान रखना है एडिशनल क्वेश्चन अगर तुम पढ़ रहे हो गाइड वगैरह से भी, ठीक है। भारतीय संविधान उधार लिया गया थैला नहीं है, अपने तर्क दीजिए इस बारे में कि ये जो है भारतीय संविधान जो है उधार लिया हुआ थैला नहीं है। स्वतंत्रता के किन्हीं दो संरक्षकों का उल्लेख कीजिए। सामाजिक समानता का क्या अर्थ है? ये नागरिक समानता और सामाजिक समानता एक ही होती है। अवसर की समानता से आपका क्या मतलब है? कानून के समक्ष समानता यानी कि कानून के सामने सब बराबर है, चाहे तुम बड़े प-, पैसे वाला हो या तू गरीब हो, तो उससे क्या मतलब है। वैसे देखो ये संविधान और हमारे कानून कहते हैं बस कि कानून में सब लोग समान है, लेकिन भाई ये जो ब्लैक मनी वाला सिस्टम है ना बहुत बेकार है वो। I hate this thing कि वो ब्लैक मनी जो है फिर पैसे पीछे पीछे से खु-, खिला दिए, फिर कहते भी हैं कि कानून के सामने सब बराबर है, फिर बराबर भी नहीं रह जाते वो चीज़ें। हाँ कई एक्सेप्शन केस हो जाते हैं कि वहाँ पे तो मतलब कुछ कर ही नहीं सकते उस केस में, तब उनको जो है गिरफ्तार किया जाता है, नहीं तो बड़ी गड़बड़ गड़बड़ घोटाला यहाँ पे भी। आर्थिक न्याय से आप क्या समझते हैं?
बयालीसवें संवैधानिक संशोधन की कोई दो विशेषताएं बताइए। संविधान में अंकित प्रस्तावना के महत्व के दो कारण लिखिए। परंपरागत और आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत के कोई दो अंतर लिखिए। राष्ट्रवाद के मार्ग में आने वाली दो बाधाएं लिखिए। दो की बजाय आप चार कर लेना कम से कम। धर्मनिरपेक्ष राज्य की दो विशेषताएं लिखिए। दो की बजाय इसमें भी थोड़ी एडिशनल पढ़ लेना। भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितना समय लगा? ये तो एक ही नंबर का प्रश्न था, दो नंबर में क्या करने आ गया। इसको लगे थे दो साल, एग्जैक्ट बता रहा हूँ मैं तुमको, ठीक है, ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन, ठीक है, अट्ठारह दिन। ये एग्जैक्ट टाइम था जो कि भारतीय संविधान को बनाने में लगा था, याद कर लेना इसको, दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन। उपचुनाव से क्या तात्पर्य है? नगर परिषद का कार्यकाल कितना होता है? ये भी ये भी यार एक ही नंबर का है, मतलब पता नहीं क्या मूड में आ जाता है कभी कभी जो पेपर बना रहे होते हैं, मतलब वो दो नंबर के क्वेश्चन को एक नंबर में, एक वाले को दो में इधर उधर कर देते हैं बस। बहुत बार बहुत बार हो सकता है, मेरे को तो ऐसा लगता है कई बार उनको ध्यान ही नहीं रहता कि एक नंबर का ही क्वेश्चन है। देखो हम लोग, देखो दो नंबर में कितना लिखना होता है, दो लाइनें कम से कम, और एडिशनली आधी लाइन या तीन लाइन कर लो मैक्स टू मैक्स, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना होता। अब इसको जो है तुम सोचोगे इतना सा लिख के कि साल ही तो पूछा, कितना कार्यकाल कितना होता है, पाँच साल, दो साल, तीन साल, वही तो बताना है। तो दो नंबर किसी ही चीज़ के देगा टीचर, वो मेरे को बड़ा डाउट होता है ऐसे क्वेश्चंस पे। अब टीचर्स को देने चाहिए वैसे, बहुत बार स्कूल में काट लेते हैं, मतलब उल्टा सीधा क्या ही लिखोगे तुम, जो सवाल है वही तो उसका ही उत्तर लिखा जाएगा ना। तो ऐसे क्वेश्चन इनको एक तो सोच समझ के बनाने चाहिए यार, बोर्ड को थोड़ी सी ध्यान रखना चाहिए जब पेपर बन रहा होता है। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया का स्वरूप कैसा है? सकारात्मक स्वतंत्रता की कोई दो विशेषताएं बताइए। सामाजिक न्याय का क्या अर्थ है? भारतीय लोकतंत्र को प्रभावित करने वाले किन्हीं दो सामाजिक आर्थिक कारकों का उल्लेख कीजिए। अब दो की बजाय ना इसमें भी तीन चार पढ़ लेना थोड़ा सा, ठीक है, एडिशनल पढ़ लेना। भारतीय संविधान की प्रस्तावना की आलोचना के दो आधार लिखिए। अभी देखते हैं कुछ वन मार्क्स के क्वेश्चन। पॉलिटिक्स, ये जो शब्द है राजनीति कहते हैं जिसको हम, शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के किस शब्द से हुई है? इसका आंसर आपको आने वाले क्वेश्चंस में मैं दिखा दूंगा, फिल इन the blank वाले क्वेश्चन में, ठीक है। होता क्या है एक्चुअल में, इनका कंसेप्ट बहुत ही अजीब सा है। जो वन मार्क्स के क्वेश्चन है या तो उनको एमसीक्यू में दे देते हैं, जो हम नॉर्मल पढ़ रहे हैं ना ये वाले, इनके जो है क्वेश्चन को एमसीक्यू में, फिल इन the blank में दो जगह दिए जा सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है एमसीक्यू को वन मार्क्स के सिंपल क्वेश्चन या फिल इन the blank में दे देते हैं, कई बार फिल इन the blank को वन मार्क्स के एमसीक्यू में दे देते हैं। मतलब कुल मिला के सारे क्वेश्चन एक जैसे ही हैं, आपको सारों के आंसर कर लेने हैं। और बहुत सारों के क्वेश्चन के आंसर तो इनमें से जो वन मार्क्स के सिंपल क्वेश्चन है एमसीक्यू में मिल जाएंगे आपको इनमें से भी। और ऐसा नहीं है कि मैंने उठा के वही क्वेश्चन उठा के यहाँ चिपका दिया, मैंने क्या करा है कि पूरा जो पेपर है ना, पेपर को पूरे को एनालाइज करा, मतलब कई सारे ईयर्स के पेपर को एनालाइज करा। अब जो क्वेश्चन उन्होंने वन मार्क्स में पूछे थे वो वन मार्क्स में डाले, जो एमसीक्यू में पूछे वो एमसीक्यू में अलग करे मैंने। लेकिन फिर भी मेरे को ये चीज़ बहुत कॉमन लगती है कि भैया ऐसे चल रहा है ये सिस्टम, और हर एक क्लास में चलता है, सिर्फ इसी क्लास में नहीं है, इसी सब्जेक्ट में नहीं है ये चीज़। तो देखो आगे बढ़ते हैं। यूनानी जो शब्द, ये राजनीति शब्द है, यूनानी शब्द के भाषा, इसका आंसर आगे दिखा दूंगा, मैं बता दूंगा। जहां कानून नहीं होते वहां स्वतंत्रता नहीं होती, ये बात किसने कही थी?
कानूनी अधिकारों के पीछे किसकी सत्ता होती है? संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे अध्यक्ष, I think so. देखो पक्का नहीं है, मेरे को जहां तक आइडिया है वही होने चाहिए। भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो कब लागू किया गया था? 26 जनवरी को। एग्जैक्ट डेट याद कर लेना, ईयर आपको कमेंट करना है, ठीक है। मैं देखता हूँ किस किस को एग्जैक्ट याद है। ईयर जो साल है, मतलब 1900 के किस साल में इसको जो है लागू किया गया। 26 जनवरी तो सबको पता है, है ना, 26 जनवरी को हमारा संविधान लागू हुआ। अब ईयर आपको कमेंट करना है, देखते हैं किस किस को पता है इसके बारे में, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंट का। संविधान सभा की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ये मसौदा समिति पढ़ लेना थोड़ा सा, मतलब ध्यान रखना सारे क्वेश्चन जो मैंने दिया ना इनके आंसर एक बार देख लेना अपनी गाइड वगैरह से, इनमें से चांसेस रहेंगे अच्छे खासे, ठीक है। Doctor B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar के किस मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा कहा गया है? पहले ध्यान था यार, अब भूल गया हूँ इस क्वेश्चन को, मैंने पढ़ा था जीके वगैरह के क्वेश्चंस में पढ़ा था ये। भारतीय संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है? भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी धाराएं अनुच्छेद हैं? कितने अनुच्छेद? I think चार सौ पचानवे के लमसम कुछ है, I think so. देखो कंफर्म कर लेना, मेरे को जहां तक आइडिया आ रहा है वो बता रहा हूँ। भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? वही आ गया, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है ऊपर वाला ही, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वाला है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की व्यवस्था की गई है? भारतीय संविधान में संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख संविधान की किस धारा में किया गया है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना का आरंभ किन शब्दों से होता है? ये होता है हम भारत के लोग। आपकी किताब में लिखा होता है ना आगे, हाँ वो एक पूरा बना रखा हम भारत के लोग, ये वो करके लिखते हैं आगे फिर, तो हमें बस वहीं तक लिखना है, हम कोमा डालो भारत के लोग, तो ऐसे करके ना वो स्टार्टिंग में आप देखना किताब खोल के एनसीईआरटी की, वहाँ लिखा हुआ मिलेगा। अब राजनीति शास्त्र में प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक किसे कहा जाता है? ये एमसीक्यू में, ये वाला क्वेश्चन का आंसर एमसीक्यू में मिल जाएगा आपको। राजनीति शास्त्र का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है, यह कथन किस विद्वान का है? मुझे नहीं पता, लेकिन कई बार पूछ लिया इन्होंने एग्जाम में। स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये बात किसने कही थी? बाल गंगाधर तिलक ने। देखो आपकी मर्जी है, आप कैसे भी लिखना चाहो, बाल गंगाधर तिलक या फिर जो है लोकमान्य तिलक भी कहते हैं कुछ इनको, तो जैसा भी याद रहे तुमको, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक, जैसा भी याद आए। लेकिन वो तुमने पढ़ा होगा ना लाल बाल पाल, तो वही है, ये बाल बाल वाला है, लाल बाल पाल में बाल वाला है, ठीक है। किस प्रकार की समानता में सभी नागरिकों को शासन में भाग लेने के समान अधिकार प्राप्त होते हैं? मुख्यतः किस विद्वान ने प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन किया है? अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में शांति स्थापना का कोई एक साधन बताइए, तो वो क्या है? हथियार छोड़ दो, यानी कि निशस्त्रीकरण वैसे वाला सा शब्द है कोई, तो वो वाला शब्द आपको लिखना है यहाँ पे। संघीय मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? लोकसभा में निर्णायक मत यानी कि कास्टिंग वोट देने का अधिकार किसके पास है?
भारत में मतदान के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष की होनी चाहिए? वो है 18 वर्ष की, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, चुनाव आयोग में आजकल कुल कितने सदस्य हैं वो हमें बताना है। संपत्ति के अधिकारों, अधिकार का वर्तमान स्वरूप कैसा है? कोई एक कानूनी कर्तव्य लिखिए। कानूनी कर्तव्य जो है वैसे तो हम ऑलरेडी करके आए हैं बड़े क्वेश्चंस के अंदर, इसके जो आपको बड़ा क्वेश्चन कानूनी कर्तव्य के ऊपर बड़ा क्वेश्चन कर लेना, मतलब छह पॉइंट आपको कम से कम पढ़ लेने हैं, हेल्प करेंगे वो। तीन नंबर का क्वेश्चन भी दे सकते हैं, बड़ा छह नंबर का क्वेश्चन भी दे सकते हैं इस पे से, और हो सकता है छोटे छोटे क्वेश्चन भी दे दे, वो उनकी मर्जी रहती है। कल्याणकारी सिद्धांत के अनुसार राज्य एक साध्य है अथवा साधन है, वो हमें बताना है। पॉलिटिक्स, ये जो किताब है इसके किसने लिखा था, लेखक कौन है इसके? राजनीति के, राजनीति शक्ति को बनाने और उसमें भाग लेने का अध्ययन है, यह एक बात किसने कही थी? मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है परंतु प्रत्येक स्थान पर वह बंधनों में बंधा हुआ है, यह कथन किसका है? एमसीक्यू में मिल जाएगा आपको इसका आंसर। किस प्रकार की समानता में जन्म के आधार पर सभी मनुष्यों को समान माना जाता है? कानूनी अधिकार किसकी स्वीकृति से स्वीकृति से प्राप्त होते हैं? क्या विश्व शांति की स्थापना के लिए निशस्त्रीकरण आवश्यक है? बिल्कुल हाँ जी, yes I am in favour with this. ये ये वर्ड लिखना था वहां पे, निशस्त्रीकरण। लोकसभा में संघीय बजट कौन पेश करता है? लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? वो है हमारे राष्ट्र के पति, राष्ट्रपति, ठीक है। भारत में अब तक लोकसभा में कितने चुनाव हो चुके हैं? ठीक है, और ये इसके साथ में और चीजें भी पढ़ लेना, सुनो मैं बताता हूँ इसको। जो है ना 2015, ठीक है 2015 और उसके बाद मतलब 2015 के बाद जितने भी लोकसभा के चुनाव हुए हैं उनको पढ़ लेना, वो कौन से नंबर के चुनाव थे, ठीक है, वो पढ़ लेना। वैसे तो हर बार पार्टी तो एक ही जीत रही है, लेकिन उसके बाद, ठीक है, 2015 के आसपास जो चुनाव 14-15 में, तो वो वाला चुनाव कौन से नंबर का था, उसके बाद कौन से नंबर का चुनाव था, और आने वाला जो चुनाव है 2024 वाला, 24-23 के आसपास होगा ना जो, तो वो चुनाव जो है मतलब कौन से नंबर का चुनाव होगा, ये इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेना, जानकारी निकाल लेना। और साथ में लोकसभा में कितने मेंबर्स होते हैं, सदस्य होते हैं लोकसभा में, राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं, अनुसूचित जाति जनजाति वो उनके लिए कितनी सीटें आरक्षित कर रखी है, वो सारी जानकारी याद कर लेना, वो काम की है, ठीक है। उसमें से कुछ भी रैंडमली पूछ ले रहे हैं वो। भारत में प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? पहले आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन के लमसम कुछ हुए थे। अब एग्जैक्ट मेरे को ध्यान नहीं है, आपकी किताब में होगा, मतलब मेरे को जितना डाटा ध्यान है अभी इसके आसपास ही कुछ थे, इक्यावन में या बावन में, ठीक है। अपना एग्जैक्ट देख लेना आंसर अपना, ठीक है, ये मत सोचना कि यही वाला आंसर टेप आओगे, एग्जैक्ट आंसर देख लेना, इक्यावन था कि बावन था, क्या सीन था। अभी वन मार्क्स के fill in the blank question देखते हैं। भारत के वर्तमान राष्ट्रपति, उसका नाम बताना आपको।
भारत में इस समय कुल खालिस्तान संख्या बतानी है, उच्च न्यायालय है तो हमको उच्च न्यायालयों की संख्या बतानी है, लगभग तीस के आसपास होनी चाहिए कहीं, मतलब एग्जैक्ट नहीं है मेरे को ध्यान, बट हाँ होनी चाहिए। तो देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, ठीक है, कर लेना इसको आंसर को। अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने का अधिकार खालिस्तान को प्राप्त है। भारतीय संविधान अंशतः खालिस्तान और अंशतः खालिस्तान होता, खालिस्तान है। अब मुझे नहीं पता क्या भरना है, बट कई बार आ चुका है एग्जाम में, भर लो भाई इस फिल इन the blank को जरूर से, ठीक है। थ्योरिया, ये जो शब्द है थ्योरी शब्द की उत्पत्ति खालिस्तान भाषा से हुई है। समझो सामाजिक समझौता यानी सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक के लेखक खालिस्तान है, किसने लिखी है? अंग्रेजी भाषा के जस्टिस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के खालिस्तान शब्द से हुई है। ये शब्दों की उत्पत्ति के बारे में थोड़ा देख लेना। मूल रूप से संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? संख्या खालिस्तान निश्चित की गई थी, तो कितनी निश्चित की गई थी वो बताना है। राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो मैं बोल ही रहा था कि सारों की सदस्य सदस्य वो पढ़ लेना। राष्ट्रपति राज्यसभा में खालिस्तान सदस्य मनोनीत करता है, कितने सदस्य अपने पास से वो लगाता है राज्यसभा में। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को संविधान में अंकित करने की प्रेरणा खालिस्तान के संविधान से मिली थी। हमें देश का नाम बताना, I think Ireland या कुछ ऐसा ही देश था, अजीब सा, देख लेना आप इसका आंसर। भारत की समस्त सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। क्या लिखना है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, ठीक है। सत्रहवीं लोक लोकसभा के चुनाव अप्रैल मई खालिस्तान में हुए, तो वो हमें बताना कब हुए थे। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्तमान में खालिस्तान भाषाओं को मान्यता दी गई है। I think तो बाईस है, पर एक बार कंफर्म कर लेना। देखो मैं अंदाजा अंदाजा बता रहा हूँ क्योंकि इतने सारी बुक्स मैं पढ़ चुका हूँ ना अभी पेपरों से पहले से, मतलब अभी एक महीने में इतनी किताबें पढ़ ली भाई, मैं आधा भूल गया हूँ आधा याद है, तो अंदाजा अंदाजा है मेरा भी कुल मिला के, ठीक है। इसके आसपास ही कुछ होंगी, तो एक बार क्रॉस चेक कर लेना, हो सकता है आंसर सही भी हो कुछ, तो कुछ जो है मैं जो कंफर्म होता हूँ ना उनको तो मैं बता भी देता हूँ कि मैं कंफर्म इस पर, ठीक है। इनके जिनके डाउट है बता देता हूँ भैया चेक भी कर लो एक बार। प्रस्तावना में अब तक संवैधानिक विधि द्वारा केवल खालिस्तान बार संशोधन किया गया है। अ, पता नहीं भाई मेरे को कितनी बार हुआ है। संविधान सभा की मसौदा यानी ड्राफ्ट कमेटी जो थी, मसौदा समिति, इसके अध्यक्ष खालिस्तान थे। ये पहले भी आ चुका है यार क्वेश्चन, फिर से आ गया। केंद्रीय मंत्री परिषद अपने कार्यों के लिए सामूहिक रूप से खालिस्तान के प्रति उत्तरदायी है, किसके प्रति है वो बताना है। भारतीय संघीय व्यवस्था का संरक्षक खालिस्तान है। पुलिस शब्द जिसको जो है पॉलिटिक्स राजनीति शब्द की उत्पत्ति हुई है, खालिस्तान भाषा का शब्द है। मिल गया आपको पॉलिटिक्स, राजनीति शब्द की तो बात कर रहे थे हम राज, शुरुआत में ध्यान हो तुमको राजनीति शब्द की उत्पत्ति किससे हुई थी, है ना। अब यहाँ पे हमको बता दिया, खुद ही बता दिया उन्होंने, पोलिश शब्द से उत्पत्ति हुई थी। लेकिन अब हमसे पूछ लिया भाषा, तो ऐसे घुमाते हैं क्वेश्चनों को, अब इनको देख के डर जाओगे तो क्या ही करेगा कोई भी। तो अच्छे से याद करनी है चीज़ें, कौन सी भाषा थी, है ना। तो मैं दिखा दूंगा अभी इस थोड़ी देर में, ख़त्म ही होने वाले हैं I think so, हमारे क्वेश्चन थोड़े से बचे होंगे। चलो देखते हैं, फिर चेक कर लेना आप। पहला क्वेश्चन था जो ये कहाँ गया, अरे क्वेश्चन गायब हो गया क्या, अरे कहाँ चला गया यार, ये रहा। तो देखो ये पहला क्वेश्चन था ना जो हमने करा था, वो वाला ही है, उसको देख लेना, उसमें आपको इसका आंसर मिल जाएगा इस वाले का, तो ठीक है। इसी क्वेश्चन के अंदर ही अंग्रेजी भाषा के लिबर्टी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के खालिस्तान शब्द से हुई है। आ थ्योरी ऑफ जस्टिस उन्नीस सौ इकहत्तर में किताब लिखी गई नामक पुस्तक के लेखक खालिस्तान हैं, और खालिस्तान है गायब हो रखा है, ठीक है, खालिस्तान है, खालिस्तान बनने है ना। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल खालिस्तान अनुसूचियां हैं, बारह अनुसूचियां हैं शायद से, आई थिंक सो। संविधान के अनुच्छेद सैंतीस के अनुसार राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत खालिस्तान हैं। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति श्री खालिस्तान हैं। तो अभी वो भी देखो, ये पहले भी आ चुका है, फिर से आ गया, मैं इसको हटा दूंगा क्वेश्चन को। भारत में लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए, कंफर्म है ये चीज़, 25 साल की आयु चाहिए, ठीक है। संविधान के उद्देश्य का वर्णन संविधान की खालिस्तान में होता है। आई थिंक संविधान के वो होता है प्रियम्बल, क्या कहते हैं वो उसको, प्रियम्बल को यार हिंदी में, इंग्लिश में पढ़ रखा है मैंने, प्रियम्बल होता है यार इंग्लिश में, तो अब हिंदी में भी कुछ कहते थे उसको, जो भी कहते हैं समझ जाओ तुम, तो उसी के अंदर है ये सारे संविधान के उद्देश्य वगैरह शायद उसमें बता रखे हैं। हिंदी का मुझे आइडिया नहीं है, मतलब कुछ चीज़ें हिंदी में पढ़ते हैं यार, कुछ इंग्लिश में पढ़ते हैं, भूल जाते हैं, आधी इंग्लिश में याद रह जाती है, आधी हिंदी में। आपके साथ भी ऐसा होता है क्या? कमेंट में बताना मेरे को ज़रूर से। चलो ये थे हमारे टोटल क्वेश्चन, आई होप समझ में आ गए होंगे, और इनको याद जरूर कर लेना। एडिशनल क्वेश्चंस भी मैंने कुछ बता दिया आपको, उनको भी साथ में पढ़ के जाना, कहीं उनको छोड़ के भाग जाओ जो एडिशनल क्वेश्चंस बताए हैं, ठीक है, उनको भी साथ में कर लेना, ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और चांसेस रहेंगे उनमें से एग्जाम में देखने को मिले। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।